नमस्कार दोस्तों मैं नीरज एक बार फिर स्वागत करता हूँ आपका अपना चैनल ब्लेशिंग चैनल में वर्बल जी के भी ट्रिक का इस सेवन्थ पार्ट है तो पहले मैं एक बात बतादू मैंने पीछे के एक हफते से कोई भी वीडियो नहीं डाली है उसका रीजन क्या मैं प्रेट कंद लेकिन मेरे मुँझे किया निकल गया मैं बताा रहूं कि मैने कह दिया किस वादर जयान का जनक किसे कहा जाता है वो Sigmund Frayde को नहीं कहा जाता वो William Wundt को कहा जाता है Father of Psycho Analysis पूछा जाए तो Sigmund Frayde है लेकिन Father of Psychology पूछा जाए तो Sigmund Frayde नहीं है William Wundt है तो यहाँ पर stress हो गया था क्योंकि एक वीडियो को बनाने में 9-10 घंटे लग जाते हैं और मैं एडिटिंग करकर उसको वह ठीक भी कर सकता था लिकिने की नहीं क्योंकि मुझे एक टीचर की बात याद आ गई कि एक टीचर ने कहा था कि यदि क्यूशन बीच में से गल्थ हो जाता आपका कोई क्यूशन गल्थ हो जाता है तो आप सुरुवात से शुरू करेना है कि बीच में से क्या पता कहां पर गल्थ निकल जाए तो इसलिए मैंने वो वीडियो डिलीट कर दी स्टेस इसलिए आ गया क्योंकि पीछे के एक महिने से आपने इतना जादा स्पोर्ट किया है मुझे 1,32,000 मिन्ट से जादा आपने मुझे देखा है पीछे के एक महिने में तो इतना विश्वास आपने मुझ पर दिखाया है और मैरे आपका विश्वास तूट जाता आप पूट कि मैंने गल्थ वीडियो डाली है कि उसमें आ गया है तो आपका विश्वास मुझे पर से कम ना हो तो मैंने पहले ही वो वीडियो डिलीट कर दी है लेकिन मैं फिर भी आपसे माफी मांग रहा हूं लेकिन मेरा जो जीके पढ़ाने का जो मैथड होता है वो आपक है वो भी कभ याद आया मुझे मैं आपको बता दू मैं उसके बनाने बनाकर डाल भी दी मुझे याद नहीं आया सोया हुआ था तो दिमाग में हलसल सी हुई मुझे दिमाग में आया कि 1879 में फर्स्ट जो पहली प्रियो साला ओपन की गए थी वो विल्यम वूंट ने की थ जो मुझे ध्यान आया यार फादर ओफ साइकलोजी तो विल्यम वूंट है सिमन फ्रेड तो नहीं है मैंने सिमन फ्रेड कैसे नाम ले दिया तो स्ट्रेस तो एक हफ़ते से ऐसे ही दिमाग हलसल रही और स्ट्रेस भी बहुत रहा फिर मुझे जो फरकार हैं कि एक लाइन य करें यह हर मुझेल का हल होता है आज नहीं तो बहुता है आज को कल पर मत जाने MILम उस्ट मेंसे क्न हम नाम से फैन की पहले तो आपके option में विलियम जेम्स भी पाएगा guarantee की बात है विलियम वुंड्स तो हार हालत में हुआ क्या है father of psychology तो विलियम वुंड्स जो दो उपसर में पाएगे 100 to 100% sure है तो विलियम जेम्स आप फिर कर फिर्फिजन हो सकते है जो जिस दोस्त को याद नहीं रहता हो कि फादर प्साइकलोजी कौन है तो उनको याद कैसे करें उसके आजाते हैं तो आप एक बात ध्यान दे कि विलियम वूंट मतलब जब भी हम कोई काम करते हैं तो क्या करते हैं अच्छा कोई काम की शुरुवात करते हैं तो हम क्या करते हैं हम अच्छे से कबड़े पहनते हैं शूट भूट अच्छे तरह ऐसे तरीके से हम किसी काम को शुरुवात करते हैं तो अच्छे सिस्टेमेटी धन्से करते हैं हम भी त्यार होते हैं सूट बूट पहनते हैं तो मतलब क्या है विलियम वूंट में से नह को हटा दे तो बूट बन जाता है वूट समझ लो बूट समझ लो तो कब जब आप दिमाग में सैट कर ले जब भी साइकलोजी का निर्मान हुआ साइकलोजी का कोई भी प्रयोक साला बनाई गए तो क्या हुआ कि अच्छे तरह से सूट बूट पहन कर वो त्यार किया गया तो मतलब मतलब आपका अंसर विलियम बूट है विलियम जेम्स को थे वैसे बता देता हूं विलियम जेम्स प्रकायवाद के जनक थे प्रकायवाद मतलब विलियम जेम्स को तो यह बात के लिए हो गई कि आपको मालूम चली गया होगा कि क्या लेवल है और एक-एक क्यूस्टन को कैसे कवर करना है कोई यह हवा में तीर नहीं है कि वहीं एक क्यूस्टन यहां से ले लिया कि हमें पेपर को क्यूस्टन को क्लियर कर रहे हैं जो पीछे पूछे रहे हैं तो आगे से यह जो क्यूस्टन जो मैं करवा रहा हूं आप नहीं भूलोगी आप विश्वास करें बस हम पढ़ते हैं अ कौन सा तिर्थ स्थल स्थित है सोनीपत जिले के खेड़ी गुजर गाओं में कौन सा तिर्थ स्थल स्थित है तो option देख लेते हैं राम देव तिर्थ स्थल सीदला तिर्थ स्थल सतकुमबा तिर्थ स्थल धमताम तिर्थ स्थल तो इसका जो अनस्वर है वो है सतकुमबा ति तो हम इसको याद कैसे करें उस पर आजाते हैं तो आप देखिए पिश्चल को एक वार्द बारा देखिए कि सोनी पत्थ जिले के खेडी गुजर गाओं के कौन सा कोगाओं में कौन सा तिर्थ थल्स्थित है तो सथकुम्भा तिर्थ हमारा अमस्वर्थ हम याद ऐसे कर सकत साथ घड़े रखे हैं कि सोनी साथ कुम्भ लेकर साथ कुम्भ लेकर क्या हुआ तिर्थ स्थल से गुजर रही है कि सोनी साथ कुम्भ लेकर तिर्थ स्थल से गुजर रही है मतलब सोनी का मतलब साथ कुम्भ का मतलब साथ कुम्भ जगाती कुम्भा और तिर्थ स्थल को द बिनोट करता है लेकर गुजर रही है मतलब गुजर गुजर रही है हम इसको ऐसे याद कर सकते हैं यह पूस्ट जो प्राइब यह बहुत ही इंपोर्ट किस्टन है क्यूं है क्यों यह सी सीजल के पिरी में आया है और अब भी आया है यह इसमें मतलब यह काफी सालों से चलता आ रहा है यह क्या क्यूशन है कि IR20 एक महतव पूरण किस्म है किस चीज की किस्म है गेहों की बाल्दे की जवार की धान की तो हमारा जो अंसुर है वो धान है तो हम इसको कैसे कर सकते हैं आप ध्यान से देखे मैंने पिछे बरदो जी कि में कि याद किया जाए अल्फावेट को कैसी याद किया जाए मतलब कि एक स्थान एक है बी का दो है तीन सी का तीन है ऐसे हम याद करते हैं तो ऐसे हम यदि याद करें कि एक स्थान एक है पीछे से एक पहला स्थान किसका होता है जड का होता है बी का स्थान आगे से दो है तो तो पीछे से दूसरा स्थान किसका होता है जड का उसका वाई का सी का स्थान आगे से तीन है तो पीछे से किसका स्थान तीन स्था होता है एक्स का ऐसे आगे दाए और बाई से दी देखें तो हम कैसे याद कर सकते थे उसको एक को हम आज करकर बी से बाई सी से का स्थी से डी की तो आजी का उपोजिटा होता है और हमने याद कैसे कियाता दिल्दियन रेल वे मैं जेगे अपर में इस तो किसन था आई आर टॉंटि मेहतो फूरल किसं 5 हैं तू 살के यिए झोटी शी मृसंपाल गौते परफूल谢谢 के चैनि के ऐंटिंटी मैच में 2020 को instruments कर ता कि ऍपिशनिक 2020 में चाओल खा रही है तो मतलब क्या है आप कांसपर आ जाता है इसमें इसके वाद जो क्यूशन आता है ये क्यूशन वध्यान से देखे कितने क्यूशन कवर हो जाते हैं इसमें कि निवे विखेत में से कौन सा राज्या मक्य के उतपादर में परमुख है तो उप्सन है उतरप्रदेश हर्याना अ अंधर प्रदेश है वो है मक्य के पादर में परमुख है तो अंधर प्रदेश आपको कुछ याद आया हो पीछे की वीडियो में मैंने बताया था कि जो कुछी पूरी निर्त्य होता है वो अंधर प्रदेश का है लोक निर्त्य और याद कैसे करवाया था मैंने कि अंधे कच कुछी पूड़ी खाकर निर्त्य कने लगे मितलब अंद्र कदेश का जो लोग निर्त्य है वो क्या है कुछी पूड़ी पहली बात प्लिए उसके बाद मैंने एक वीडियो और मनाई थी वरबल जी कि उसमें कुछन और आता है कि एस्या की अंडे की टोगरी किसे कहा जाता है तो वो भी अंद्र प्रदेश इसको कहा जाता है इस्या की अंडे की टोगरी तो उसको याद कैसे करें उसको भी आ जाते हैं तो मैंने उसके लिए एक लाइन मढ़ाई थी ये दो लोग किसन याद करने के लिए कि अंधे अंडे की टोगरी में से कि अंधें अंडें की टोगरी में से कच्छी पुरी खाकर निर्ता लैंदर अंडर परदेश अंडी की टोगरीभ मतलब अंडी की टोगरीभ कहा जाता अब यह कुछिछ ना जाता है एक और राजय कुछा राजय मख्ये के उत्पाद में प्रमुख है तो अंडर परदेश इसका भी इसमें डिकोड कर देते हैं यह एक ही लाइन के अंदर तीनों किसन अब आम एक लाइन फिल्ग कर दित्ता है यंधे जो थे यंधे अंदे की ठोगरी में से अंदे मक्का की कच्छी पूरी मक्के से बनी है अंदे की मक्का की कच्छी पूरी ठाकर निर्त्य कदने लगे अब हमारी ये तीनों कुछी पूरी जो निर्त है वो कहां का है आंदर प्रदेश का ये तीनों कुछी पूरी जो निर्त है वो कहां का है आंदर प्रदेश का ये तीनों कुछी पूरी के अंदर एक लाइं के अंदर बन जाते हैं उसके बाद आ जाता है कि हर्याना केसरी के न साल तक कि आफ एक्जाम देख लिए हaryana की यह किसन बार बार आ रहा है और confusion किस में रहता है वो भी मैं बता जेता हूं ओसर देख लेता है पहले पंडित नेकि राम देवी लाल बंसी लाल भगवत बयाल सरमा अब confusion मैं बता जाँ किस में रहता है देवी लाल और बंसी लाल में confusion नहीं रहता, confusion रहता है पंडित नेकी राम शर्मा अंस्वर है या भगवत द्याल सर्मा अंस्वर है, हर्याना केश्री के नाम से कौन भी जात है, question ये था, तो हमारा अंस्वर है पंडित नेकी राम तो एक बात या रखे, भगवत, मैंने ये द्याल सर्मा कौन है, वैसे भी आपको पता होगा, कि मुख्य मंत्री है, मैंने भगवत की पासे, डिकोड किया था, जो पीछे की जीके, पिछला पार्ट है, जो इससे उसमें आप देख सकते हैं, बार-बार बताना ठीक नहीं लगता, तो पंडित नेकी राम इसका करते हैं, तो हनुमान, कहीं पर भी हनुमान मंदिर होता है, केसरी रंग का महतव होता है, केसर चलाया जाता है, केसरी रंग का फ्लैग भी होता है, जंडा भी होता है, कबड़ा भी होता है, उस चीज को ध्यान पकिए, अब हम इसको पढ़ते हैं, एक लाइन पढ़ते हैं, कि हरयाना में केसरी रंग नेकी का प्रतीक है राम के साथ चला था यह रंग हम ऐसे कर सकते हैं यह किसे क्या होता है कि नेकी नेकी यहां नेकी राम को डिनोट करता है नेकी बीच में राम भी आता है कि राम नेकी राम और सर्मा भी आता है और केसी रंग भी आ जाता है कि हर्याना में केसी रंग नेकी का परतीक है राम के साथ चला था यह सर्माजी हम ऐ सब्सक्राइब का मुख्यान में कहां पर है तो मुंबई में कॉलकॉता में नई दिल्ली में लखनाव में कुछ यह ज्यादा बड़ी हो जाएगी इसको मैं इसकी फूर फूर्म तो बताई ही देता हूं कि समोल इंडिया भारतिय लगू दोग विखास बैंक सीड़ी का सीड़ी की फूर्म है का मुख्याले कहां पर है का मुख्याले लखनों में है इसकी कोई प्रिक नहीं मनें उससे तो आप इसको याद कर ले याद क्यूं कर ले क्यूंकि यह कुछन आया है तो दवारा भी आ सकता है ए कैबिनेट कमें मिशन भारत में कब आया है कि काफी इंपोर्टेंट ही है तो देना ज़रूरी था उप्सन है है C A B I N E T तो इसमें से हम क्यों वोबल ले ले लेते हैं वोबल में जैसे A E I O U में से तो इसमें क्या A है आई है और E है तो A का स्थान एक है I का स्थान 9 होता है और E का स्थान 5 होता है और हमारा अंसर है 1946 उनिजिस और पांच की दिगुना करते हैं 9545 होता है लेकिन 45 को एक से गुना करें तो पैंथालión से रहता है तो not आता उनिजिसओ पैंथानिस आसर नहीं है 1946 है तो हम बस एक सोटा सा दि मांग में लगा सकते हैं कि वही 95 की जब करते हैं आई और एक से गुना करें तो कोई फरक नहीं पड़ता जिसलिए हम इसको जोड़ देते हैं 45 प्लस एक तो 46 बनता है तो मतलब 1946 हमारा अंस्वर है हां बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही क्योंकि ज्यादा बढ़ी हो जाएगी अगर इस वीडियो के माध्यम से आ आप में वीडियो को लाइक कर सकते हैं नहीं तो विस लाइक कर सकते हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और यदि आप सब्सक्राइब कर रहे हैं तो आप बैल आइकोन दवाना ने भूले क्योंकि उससे नोटिफिकेशन आपके पास आती रहेगी कि वही वीड क्यों कोई नहीं डली है या नहीं डली है अच्छा दोस्तों चेहने